तो फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं English के कुछ बेसिकली सेंटेंस जो आपको स्पोकन में बहुत ही उपयोगी साबित होंगे। जैसे कि दिया है, थोड़ी दया करो, शो सम पीटी। कुछ मत कहो, डोंट से एनीथिंग। मैं समझता हूँ, आई अंडरस्टैंड. वह घमंडी है, ही इज़ अ स्नोब। फिर से कोशिश करो, ट्राई अगेन। मुझे याद नहीं, डोंट रिमेंबर. अपनी जगह पर बैठो, टेक योर सीट। मुझे आपकी मदद चाहिए, आई नीड योर हेल्प. तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, हाउ डेयर यू. तुरंत आओ, गो इमीडिएटली। मुझे भूख लग रही है, I am feeling hungry. आप बहुत क्यूट हो, यू आर वेरी क्यूट. आप दिल से बहुत अच्छी हो, तो आप कहेंगे you are very good at heart. मुझे तुम पर विश्वास है। English में बोलना हो तो कहेंगे I have faith in you. आपकी मुस्कान बहुत प्यारी है, your smile is very sweet. बवाल लग रही हो, it seems like a riot. बुरी आदतें छोड़ दो, गिव अप बैड हैबिट्स। उसकी चुगली मत करो, डोंट बैक बीट हिम। आगे दिया है, मैंने उसे गाली नहीं दी, तो English में बोलना होगा I did not abuse him. उनका निधन हो गया है, ही पास्ड अवे। तो फ्रेंड्स, यह रहे आपके कुछ बेसिक से सेंटेंस। जैसे दिया है, दिमाग से काम लो, यूज योर ब्रेन। धीमे बोलो, स्पीक सॉफ्टली, जो आपको English बोलने में बहुत ही उपयोगी साबित होगा। यदि आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको समझ में आएगा कि English बोला कैसे जाता है और कुछ सेंटेंसों का प्रयोग कैसे किया जाता है।